Hello everyone, I welcome you on our YouTube channel. और आज हम बात करने जा रहे हैं अपनी क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री के चैप्टर टू के बारे में। ये इस चैप्टर का पांचवा पार्ट होने वाला है। बाकी के सभी पार्ट्स जितने भी है सबका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ ही साथ ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, तो उसे देखना बिल्कुल मत भूलिए। और जो भी NOTES हैं वो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और इन्फॉर्मेशन के लिए हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। हम मगध पे शासन के बारे में बात कर रहे थे, सोलह महाजनपद वगैरह वगैरह सारी डिटेल्स हम पहले की वीडियोज़ में डिस्कस कर चुके हैं। तो मगध पर सबसे पहला शासक एक बार मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ फटाफट से। हर्यक वंश के राजवंश था जो कि बिंबिसार, अजातशत्रु, उदयन और नागदशक था। इसके बाद शिशुनाग वंश आया। शिशुनाग वंश के बाद कौन सा आया? नंद वंश आया। नंद वंश के संस्थापक महापद्मानंद थे और अंतिम शासक कौन था? धनानंद, जिसे हराकर चाणक्य ने मौर्य साम्राज्य की क्या की थी? स्थापना की थी। ठीक है, मौर्य साम्राज्य के संस्थापक हो गए चंद्रगुप्त मौर्य। उसके बाद बिंदुसार आए जो इतने प्रभावी नहीं थे, और फिर अशोक आए जिन्हें सबसे प्रभावी राजाओं में से एक माना जाता है। ठीक है, आगे अगर हम देखें तो फिर इसके बाद आया गुप्त साम्राज्य, जिसके बारे में अब हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, उसके बारे में जानेंगे। ठीक है, श्रीगुप्त ने स्थापना की, फिर चंद्रगुप्त वन, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त टू, इसके बीच भी बहुत सारे शासक थे, पर वो सब इतने इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि वो आपके सिलेबस में ज़्यादा मैंशनड नहीं है। तो हम बात कर रहे हैं किसके बारे में? मगध के बारे में। देखिए ये वाला जो हिस्सा है ये मगध के बारे में, मगध के शासन के बारे में। तो मगध पर मौर्यों का शासन था, पर अशोक की नीतियों की वजह से धीरे धीरे मौर्यों का शासन क्या हो गया? खत्म हो गया। कैसे खत्म हुआ ये हमने वीडियो में डिस्कस किया है लास्ट वाली, उसे देखिए जाकर, आपको सब क्लियर हो जाएगा। तो मगध पर शासन खत्म हो गया किसकी वजह से? अशोक की नीतियों की वजह से। और उसके बाद क्या हुआ, यानी मगध पर शासन खत्म होने के बाद क्या हुआ, तो यही यहाँ पर हमें देखना है। मौर्य साम्राज्य के बाद क्या हुआ? देखिए मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद भारत में अलग अलग राज्यों का उदय हुआ। उत्तर में कुषाण शासक आ गए, पश्चिम में शक आ गए, मध्य भारत में वाकाटक, दक्षिण पश्चिम भारत में सातवाहन और दक्षिण भारत में सरदारियों का उदय हुआ। सरदारी मतलब चोल, चेल और पांड्या जैसी क्या हुई, सरदारियों का उदय हुआ वहाँ पर। यह भी हम देखेंगे डिटेल में। और जो एग्जैक्टली मगध था उसके अंदर किसकी स्थापना हुई? उसके अंदर स्थापना हुई हमारे गुप्त वंश की। ठीक है भाई, तो मौर्य वंश के बाद कौन आया? गुप्त वंश। तो अब आप इस मैप को देखिए, आपको सब क्लियर हो जाएगा। देखिए पहले क्या था कि ये पूरा मगध साम्राज्य था, ठीक है, ये जो आपको ये नीला वाला हिस्सा दिखाई दे रहा है। पर जब अशोक ने अपनी नीतियाँ बनाई और मौर्य साम्राज्य धीरे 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 पतन की ओर बढ़ा, तो अलग अलग जगहों पर अलग अलग राजाओं ने क्या कर लिया, शासन कर लिया। तो देखिए उत्तर में कौन आ गए? कुषाण शासक। ठीक है, ये वाला जो हिस्सा है ये पश्चिम का, यहाँ पर शक आ गए। ठीक है, मध्य वाला जो हिस्सा है वहाँ पर वाकाटक, ये दक्षिण पश्चिम में सातवाहन। ठीक है, बिल्कुल दक्षिण के अंदर सरदारियाँ होने लगी, जैसे कि चोल, चेर और पांड्या। इन्हीं के बारे में भी हम बात करेंगे, सरदारी क्या होती है। और अगर आप गौर से देखेंगे तो यहाँ पर ये जो मगध, एग्जैक्टली मगध वाला हिस्सा था, वहाँ पर कौन आ गया? गुप्त साम्राज्य। तो चलिए देखते हैं आखिर ये सब शासक थे कौन।
तो दक्षिण भारत में शासन कैसा था, यानी ये जो नीचे वाला हिस्सा मैंने आपको बताया चोल, चेर और पांड्या का, यहाँ पर शासन क्या था कि देखिए दक्षिण क्षेत्र में ना सरदारों का उदय हुआ, ठीक है। तो हुआ क्या कि मौर्य साम्राज्य के बाद मगध धीरे धीरे बिखर गया, अलग अलग शासकों का राज हुआ। उसमें से हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, दक्षिण भारत में शासन के बारे में, ठीक है। तो भारत के दक्षिणी क्षेत्र में सरदारों का उदय हुआ, ठीक है। और यहाँ पर मुख्य रूप से तीन क्षेत्र थे, कौन कौन से, चोल, चेर और पांड्य, ठीक है। ये आप देख सकते हैं चोल, चेर और पांड्य, ठीक है। उस समय ये राज्य काफ़ी समृद्ध हुआ करते थे, यानी ऐसा था कि इनके पास अनंत पैसा था, बहुत पैसा हुआ करता था। यहाँ पर जो सरदार था, अब हमें ये समझ ही नहीं आ रहा होगा कि सरदार क्या होते हैं। तो देखिए सरदार कौन था, सरदार एक प्रकार का शासक था जो राजा तो नहीं था पर राज्य पर अधिकार रखता था, यानी वो राजा तो नहीं होता था पूरी तरीके से पर राज्य पर अधिकार रखता था। आप ये नहीं कह सकते कि वो राजा है, सारे अधिकार उसी के, ऐसा नहीं था, ठीक है। वो पूरी तरह राजा नहीं हुआ करता था पर कुछ हद तक क्या किया करता था, राजा के काम किया करता था। इसका जो पद होता वो था वो वंशानुगत भी हो सकता था और चुनाव करके भी इस सरदार को चुना जा सकता था। वंशानुगत का मतलब है कि बाप के बाद बेटा, फिर उसका बेटा, फिर उसका बेटा, ऐसे करके भी बन सकते थे और चुनाव भी हो सकते थे, उसके आधार पे भी चुना जा सकता था। सरकार के समर्थक उसके परिवार के ही कौन हुआ करते थे, लोग हुआ करते थे, ठीक है। इसके कार्य क्या थे, यानी सरदार किया क्या करता था, तो देखिए सेना का नेतृत्व करता था, कोई भी युद्ध वगैरह हो तो उसमें सेना का नेतृत्व करता था। साथ ही प्रकार साथ ही साथ जितने भी प्रकार के धार्मिक अनुष्ठान थे या यज्ञ थे वो सब कौन, सरदार आयोजित करवाता था, ठीक है। साथ ही साथ अगर कोई झगड़ा विवाद आदि हो जाए तो वो कौन सुलझाता था, सरदार सुलझाता था। राज्य की सभी प्रकार की व्यवस्थाओं पर सरकार की नजर, सरदार की नज़र रहती थी, सॉरी सरकार नहीं सरदार, ठीक है। और ये पूर्ण रूप से राजा तो नहीं था पर राजा के लगभग सभी कार्य किया करता था। ये टैक्स कैसे लेता था, तो यहाँ पर क्या होता था कि किसी भी सरदार द्वारा स्थायी रूप से कर नहीं लिया जाता था। ऐसा नहीं था कि ये किसी से डायरेक्टली टैक्स लेता था या किसी पर डायरेक्टली टैक्स लगाता था, बल्कि लोग खुद आकर क्या करते थे, सरदार को भेंट किया करते थे। तो इसी से सरदार की इनकम होती थी, यानी उसकी आय होती थी, ठीक है। भेंट और कर में फ़र्क होता है, कर जो होता है वो देना ही देना है, यानी वो आपकी बाध्यता है। भेंट क्या होती है, भेंट आप अपनी मर्जी से देते हो, जिसे एक तरीके से आप ऑफरिंग या गिफ्ट बोल सकते हो, ठीक है। तो इस आय को सरदार अपने समर्थकों में क्या करता था, बांट देता था। तो देखिए लोगों से उसने भेंट ली, किसने, सरदार ने, और फिर उसने उसे किसमें बांट दिया, अपने समर्थकों में। तो इस तरीके से चला करता था। अब हमें सरदारों के बारे में पता कहाँ से चलता है, तो इन राज्यों के बारे में जानकारी प्राचीन तमिल संगम ग्रंथों से मिलती है, यानी जो प्राचीन तमिल ग्रंथ है ना उनसे मिलती है हमारे को। और इन ग्रंथों में सरकार के बारे, सरदार के बारे में क्या है, विस्तृत वर्णन दिया गया है, ठीक है। आगे अगर हम देखें तो ऊपर जो हमने उत्तर में देखे थे वो कौन से थे, कुषाण शासक थे, याद होगा, ठीक है। तो भारत के उत्तरी हिस्से में कुषाण शासकों का राज था। इन्हें क्या कहा जाता था, इन्हें देवीय शासक कहा जाता था। अब देवीय शासक क्यों कहा जाता था ये मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूंगा।
देखिए, इन्हें देवीय शासक इसीलिए कहा जाता था क्योंकि ये शासक खुद को देवता के समान दर्शाने की कोशिश करते थे, यानी वो लोगों में, अपनी प्रजा में अपनी इमेज बनाने की कोशिश करते थे कि वो किसके समान है, भगवान के समान है, यानी भगवान के बराबर है। अब दिमाग में ख्याल आता है कि वो ऐसा क्यों करते थे, ऐसा करने से उन्हें क्या फ़ायदा होता था। तो देखिए, राजा स्वयं को ना सामान्य लोगों से अलग दिखाने के लिए खुद को देवता समान दिखाने की कोशिश करते थे, ठीक है, यानी ताकि वो आम लोगों से अलग लगे, ताकि लोग उनकी क्या करें, रिस्पेक्ट करें कि ये तो भगवान समान है, तो ये कुछ खास है, इसीलिए ये राजा है, ठीक है। तो इसीलिए वो क्या करते थे, खुद को ना देवता समान दिखाने की कोशिश करते थे। ऐसा करने से क्या होता था कि जनता के बीच उनकी अच्छी छवि बनती थी, अच्छी इमेज बनती थी, और इस अच्छी इमेज के कारण राजा को क्या रहता था, लोगों का समर्थन मिलता रहता था। और इसी वजह से राजा क्या करता था, खुद को देवता समान दिखाने की कोशिश करता था ताकि उसे लोगों का समर्थन मिलता रहे। अब वो ऐसा करते कैसे थे, तो ऐसा करने के लिए वो क्या करते थे ना कि मंदिरों में भगवान के बराबर में अपनी विशाल मूर्तियाँ लगवा देते थे। देखिए जैसे ये बनी हुई है एक, तो ये उसी मूर्ति का एक हिस्सा है, तो बड़ी बड़ी मूर्तियाँ लगा देते थे। तो कोई व्यक्ति आता था, वो देखता था यहाँ भगवान है और यहाँ राजा है, तो वो इन दोनों को क्या करता था, समान मानने लग जाता था, यानी उसके दिमाग में एक इमेज बन जाती थी। साथ ही साथ क्या करते थे कि अपने नाम के आगे ना देवपुत्र लगाते थे, यानी भगवान का पुत्र, ठीक है। तो इस तरीके से जैसे देवपुत्र शासक कोई नाम वगैरह, ठीक है, तो इस तरीके से भी क्या होता था, लोगों के मन में इमेज बनती थी उनकी, ठीक है। प्रजा में प्रचलित सिक्कों के एक तरफ क्या होता था, राजा की छवि होती थी और दूसरी तरफ देवता की छवि। जैसे ये सिक्के तो एक तरफ राजा हुआ करते थे और दूसरी तरफ देवता। तो इस तरीके से भी क्या होता था, लोगों के मन में राजा की एक देवता वाली छवि बनती थी, ठीक है। और इन सब तरीकों से राजा क्या करता था, खुद को देवता के समान दिखाकर प्रजा के बीच अपनी छवि अच्छी करने की कोशिश किया करते थे। आगे अगर हम देखें तो हमें बात करनी है कि देखिए दो शासक पढ़ लिए हमने, जो दक्षिण में थे और जो उत्तर में थे। अब मगध के अंदर क्या चल रहा था, तो मगध के अंदर उस समय गुप्त काल चल रहा था, गुप्त शासक थे वहाँ पर। तो मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद मगध पर गुप्त वंश का शासन स्थापित हुआ। इसकी स्थापना किसने की, श्रीगुप्त ने की, लगभग 275 ईस्वी में, ठीक है। गुप्त काल को भारत का स्वर्णिम युग कहा जाता है और ऐसा इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इसी दौरान भारत में सांस्कृतिक और शिल्पीय विकास हुआ, यानी बहुत ज़्यादा स्तर पर बहुत बड़े बड़े मंदिरों का निर्माण इसी दौर में किया गया था। यहाँ पर यानी इस दौर के अंदर जो अधिकतर सिक्के थे ना वो सोने से बनाए जाते थे और यहाँ की जो राजकीय भाषा थी वो कौन सी थी, संस्कृत थी। समुद्रगुप्त साम्राज्य के सबसे, यानी समुद्रगुप्त जो थे वो गुप्त साम्राज्य के सबसे प्रभावशाली शासकों में से एक था, यानी जितने भी शासक हुए उसमें से सबसे ज़्यादा प्रभावशाली कौन था, समुद्रगुप्त था। इस दौर के बारे में जानकारी कहाँ से मिलती है, यानी ये सब हमें पता कैसे चला, तो ये सब हमें पता चला साहित्यिक और अभिलेखों से, ठीक है। इसमें से जो सबसे पुराना साहित्यिक स्रोत है वो कौन सा है, प्रयाग प्रशस्ति। ये नाम आपको अच्छे से याद रखना है, ये नाम क्या है, प्रयाग प्रशस्ति, ठीक है। जिसे किसने लिखा था, समुद्रगुप्त के राजकवि हरिक्षेण द्वारा लिखा गया था। किसने लिखा था, हरिक्षेण ने, ठीक है। इसका नाम क्या है, प्रयाग प्रशस्ति, और इसी से हमें काफ़ी सारी जानकारी मिलती है गुप्त काल के बारे में। और ये जो ये ग्रंथ है यानी प्रयाग प्रशस्ति, इसकी रचना की गई थी संस्कृत भाषा में। ये सब दो तीन पॉइंट आपको याद होने चाहिए क्योंकि मोस्टली एक एक मार्क्स में पूछ लिए जाते हैं।
तो आई होप कि आपको सब कुछ क्लियर होगा, ठीक है। सारी वीडियोस देखिए, सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आई बटन में पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। बिल्कुल अच्छे से वीडियोस को गो थ्रू कीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं रहेगी, पूरा चैप्टर क्लियर हो जाएगा। अदरवाइज अगर आपको कोई क्वेश्चन रिमेनिंग रह जाता है माइंड के अंदर तो नीचे कमेंट कीजिए, ठीक है। We will try to reply all the comments, ठीक है। NOTES का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा। ज्वाइन कीजिए टेलीग्राम ग्रुप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और अदर इन्फॉर्मेशन के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल ऐसी और वीडियोस के लिए, और एक लाइक छोड़कर जाइए क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है ऐसी और वीडियोस बनाने के लिए। Thank you.